हेलो दोस्तो मेरा हुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज इनक्स पे दोस्तो आज हम चेक करेंगे Redmi 6 में OTG का सपोर्ट है या नहीं है यहाँ पर हम पेंड्राइब को हाडड्राइब को कीबोर्ड और माउस को गनेट करके देखेंगे यह डिवाइस जो इन 4 डिवाइस को सपोर्ट करता है या नहीं करता है अच्छल तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंट सबसे पहले पेंडरेब को करके देख लेते हैं यह device जो है pain drive को support करता है या नहीं करता है मैंने जो है pain drive में OTG को attach कर दिया आप simply जो है device के साथ इससे attach कर दूँगा और यहाँ पर जो है pain drive का light blink करने लेगा है जैसके आप यहाँ पर देख पा रहे है और notion panel को नीचे करते हैं यहाँ पर देख पा रहे हैं notion भी आ चुका है और यहाँ पर जो है क्लिक करते हैं और आते हैं pain drive के file manager पर तो यहाँ पर देखिए इसने pain drive को support कर लिए आप एक वीडियो को play करके देख लेते हैं यहाँ पर जो है वीडियो कितना जल्दी play होता है जो के अच्छी बात है यहाँ पर यहाँ पर लाइट है वो blink करने लगा है तो नोडियोचे पनल को नीचे करते हैं और यहाँ पर देख पाएंगे unsupported इसने दिखा दिया तो ये heart drive को support नहीं करता है अब जलिज़ कीबूर्ड और mouse को Hijas कर देख लिते हैं ये device जलिज़ कीबूर्ड और mouse को support करता है रिँने करता है मेरे पास है 울िज़ का wireless कीबूर्ड और f rank का wireless mouse हला कि wireless keyboard और mouse की combination आते हैं पर मेरा मायश खराब हो गया था इस परसे मैने फ्रांटिक का अलग से मायश वाइड़ किया है और यहान पर wireless keyboard और mouse में कोई भी जादा फरक नहीं होता है अगर आप wire लेते हैं तो रहा है तो wireण में wire होता है और अब टाइब कर लिए हैं यहाँ पर टाइप होता है कि नहीं तो यहाँ पर मैं एच टाइप करूँगा तो यहाँ पर देख पारेय हैं और यहाँ पर माउस को नेख कर देख लिए हैं यह मामस को सपूर्ट करता है तो यहाँ पर नोटिशन आ चुक Statistics आप देख पारहे हैं और यहाँ पर चेक कर लेते हैं यह मामस को सपूर्ट किया возьकि नहीं तो यहाँ पर इसने मामस को सपूर्ट कर लिया जो की काफी अच्छी बात है तो mouse और keyboard इस phone में support हो जाते हैं जो कि काफी अच्छी बात है अब USB hub को connect करके देख लेते हैं यह USB hub के जरीए mouse, keyboard और pin drive तीनों को एक साथ support करता है या नहीं करता है तो friends यहाँ पर मैंने USB hub में mouse, keyboard, pin drive को connect कर दिया यहाँ पर यहाँ पर इस phone के साथ connect करूंगा और देखूंगा यहाँ पर USB hub का support इस device में है कि नहीं यानि कि इन तीनों को एक साथ USB hub के जरीए यह support कर लेता है या नहीं कर लेता है तो मैंने यहाँ पर connect कर लिया और USB hub का light वो भी जलने लगा है और इविन यहाँ पर नोटिशन भी आ चुका और pin drive का light भी बिलिंग हो रहा है तो एक बार keyboard को चिक कर लेते हैं इसने keyboard को support किया कि नहीं तो यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ G तो यहाँ पर देख पा रहा है G टाइप हो रहा है यहाँ पर नोटिशन दिखाई देरा होगा Sony USB drive का इस पर आते हैं और यहाँ पर वीडियो को प्ले कर लेता हूँ तो यहाँ पर वीडियो काफी जल्दी प्ले हो गया है वीडियो प्ले होने में कोई भी प्रॉब्लम ने हो और यहाँ पर मैं कट करके दिखा रहा हूँ और माउस को तीनों के एक साथ जो USB hub के जर्ये सपोर्ट कर लेता है यानि कि यह डिवाइस जो USB hub को भी सपोर्ट करता है तो फ्रेंट्स आज़ा करते हैं आप सब भी को Redmi 6 का OTG टेस्टिंग वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंट लाइक से और सबस्क्राइब करना मत बलेगा करता है